हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं सी के पी स्टडी में आप सभी का स्वागत करता हूं और मैं छोटू कुमार, जो कि आज का जो मेरा क्लास होगा जो कि है क्लास टेंथ का साइंस का मॉडल पेपर होगा। तो अगर आप 2021 में बोर्ड का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं मैट्रिक का, तो आप जो कि मैट्रिक का जो कि है आप इसे शुरू से अंत तक वीडियो को देख लीजिएगा। 50% मार्क्स आपका जो कि क्लियर हो जाएगा इसमें, इस वीडियो से। तो जो कि है समय को ना वेस्ट करते हुए मैं सीधा क्वेश्चन पे ले चलता हूँ। मैंने जो कि है यहाँ पर 25 क्वेश्चन तक का मैंने यहाँ पर बात कर लिए थे, तो इसमें जो कि है इस वीडियो में मैं 26 से बात करूँगा। तो 26 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि जो कि है 26 क्वेश्चन है, कह रहा है कि बेकिंग, बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र क्या होता है। तो बेकिंग पाउडर का जो अनुसूत्र होता है ऑप्शन ए में दिया है N A two C O three, B में है C O C O three, C में करा है N A H C O three, D में करा है N A N O three. तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, जो कि आप ये 26 का जो मेरा करेक्ट आंसर होगा जो कि ऑप्शन सी होगा, N A H C O three जो होता है बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र होता है, आप इसे याद रखेंगे, ठीक है। Next question, question number 27 करा निम्न में से कौन आयनिक यौगिक है। तो ऑप्शन ए में सी एच फोर, बी में सी ओ टू, सी में करा C S C L two, D में करा एन एच थ्री। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 27 का जो मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर, आंसर होगा जो कि ऑप्शन सी होगा। सी ए सी एल टू जो कि निम्न में से कौन आयनिक यौगिक है, तो C S C L two जो कि मेरा क्लोराइड, ये कैल्शियम क्लोराइड जो होता है एक आयनिक यौगिक होता है, आप इसे याद रखेंगे ऑप्शन सी, ठीक है। Next question, question number 28 करा निम्न में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयुक्त नहीं करता है। तो ऑप्शन ए में तांबा, बी में गोल्ड, जी सी में जिंक और डी में पोटेशियम। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 28 का जो मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा जो कि ऑप्शन बी होगा। गोल्ड जो है निम्न में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयुक्त नहीं करता है, गोल्ड यानी सोना जो है ऑक्सीजन से संयुक्त नहीं करता है, आप इसे याद रखेंगे। Next question, question number 29 करा शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है। तो शुद्ध सोना को किस प्रकार व्यक्त किया जाता है, तो ऑप्शन ए में है जो कि बाईस बाईस कैरेट से व्यक्त किया जाएगा, बी में कह रहा है कि ये बी में है 24 कैरेट, सी में है कि 20 कैरेट, डी में है जो कि 12 कैरेट। तो यहाँ पर जो मेरा शुद्ध सोना को किस कैरेट में व्यक्त किया जाएगा, तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन बी 24 कैरेट में उसे जो कि मैं व्यक्त करूँगा 24 कैरेट, ठीक है, आप इसे याद रखेंगे 24 कैरेट, ऑप्शन बी यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर है। Next question, question number 30 करा वायुमंडल में सी ओ टू गैस की उपस्थिति है। तो वायुमंडल में सी ओ टू गैस की उपस्थिति कि, कितना होता है, तो यहाँ पर जो कि ऑप्शन दिया हुआ zero point zero point one cent one percent, B में करा zero point zero point zero point five percent, तो यहाँ पर करा है सी में कि जीरो पॉइंट से लेकर जीरो थ्री परसेंट, डी में करा जीरो पॉइंट से लेकर जीरो टू परसेंट। तो यहाँ पर जो मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्टी ट्वेंटी नाइन का जो कि ऑप्शन बी, जो कि जी ऑप्शन बी यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर होगा।
ज़ीरो पॉइंट से ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट जो कि है शुद्ध ये वायुमंडल में सी ओ टू गैस की उपस्थिति रहता है। ऑप्शन बी यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो कि है थर्टी का जो मेरा राइट आंसर है दोस्तों, जो कि ऑप्शन सी है, यहाँ पर याद रखेंगे, जो कि जीरो जीरो से लेकर जीरो थ्री परसेंट जो कि है ये वायुमंडल में उपस्थिति गैस रहता है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो कि है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कह रहा है कि सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र होता है, क्या होता है? ऑप्शन ए में H two S S two O seven. तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा थर्टी वन का जो मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों, जो कि ऑप्शन बी होगा। ठीक है, माइनस यहाँ पर H two S O four जो है सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र है। ठीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र क्या है? तो यहाँ पर मेरा जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो कि है बत्तीस कह रहा है कि कार्बो कार्बोक्सिलिक एसिड समूह कार्ब कह रहा है कि कार्बोक्सिलिक एसिड समूह कौन है? तो ऑप्शन ए में है जो कि है, ऑप्शन ए में है minus C H O, B में करा है minus C double O H, C में करा है माइनस सी ओ, डी में करा है माइनस एन एच टू। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा थर्टी टू का जो मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा जो कि option B minus C double O H जो कि है कार्बोक्सिलिक एसिड समूह का कौन है? तो minus C double O H जो कि होता है। ऑप्शन बी यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतीस करा कि ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन में परमाणुओं की संख्या होती है, तो क्या होती है? तो ऑप्शन ए में एक, बी बी में करा दो, सी में तीन, डी में चार। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों तैंतीस का जो मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा जो कि ऑप्शन सी होगा, तीन जो है ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या होती है तीन, आप इसे याद रखेंगे। Next question, question number thirty four करा आवर्त सारणी में कितने आवर्त क्षैतिज पंक्तियां होते हैं? तो ऑप्शन ए में फाइव, बी में सिक्स, सी, सी में सेवन, डी में चार। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चौंतीस का जो मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा जो कि ऑप्शन सी होगा। ठीक है, सात जो होता है आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं? सात होते हैं, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो कि पैंतीस, क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कह रहा है कि नर यु नर युग्मक तथा माता युग्मक के संयोजन में बनता है, तो क्या बनता है? ऑप्शन ए में जो कि है जाइगो जाइगोट, बी में कह रहा है कि अंडाणु, ये अंडाणु, सी में शुक्राणु, बी में है जो डी में है जो कि बीरी। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पैंतीस का जो मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा जो कि ऑप्शन ए जाई जाइगोट जो है एक, एक नर युग में तथा माता युग में क्या संयुक्त करता है? तो जाई ये जाइयो जाइगोट करता है। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर है। Next question, question number thirty six कह रहा है कि किसी जीव की जीनी संरचना कहलाता क्या है? तो ऑप्शन ए में है जो कि लक्षण प्रारूप कहलाएगा या फेनोटाइप कहलाएगा या जीन जीन प्रारूप या जीनोटाइप कहलाएगा। सी में है आनुवंशिका आनुवंशिकी है, डी में कर रहा है विभिन्नता। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जो कि थर्टी सिक्स का मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा, जो कि option option C, option B यहाँ पर मेरा बिल्कुल जीन जीन प्ररूप या जीनोटाइप कहेंगे किसी जीव की जी, जीनी संरचना को, ठीक है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस कह रहा है मैदानी पारिस्थितिक तंत्र में तृतीय उपभोक्ता है, तो ऑप्शन ए में हरा पौधा, बी में मेढक, सी में ग्रास हॉपर, सी में डी में सर्प। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा मैदानी पारिस्थितिक में तंत्र में तृतीय उपभोक्ता क्या है, तो यहाँ पर जो मेरा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा थर्टी सेवन का, जो कि डी सर्प जो है सार्वजनिक मैदानी परिस्थिति में तंत्र में तृतीय उपभोक्ता सर्प होता है, सांप जिसे कहते हैं, ठीक है, ये आप इसे याद रखेंगे। Next question, question number thirty eight कह रहा है कि रक्त में रक्त में आयरन आयरन की कमी से होने वाला एक रोग है, क्या है? ऑप्शन ए में टीबी, बी में मधुमेह, सी में एनिया एनीमिया, डी में उच्च रक्तचाप। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों थर्टी एट का जो मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा, जो कि ऑप्शन सी होगा, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर है। एनीमिया जो है रक्त में आयरन की कमी से होने वाला एक रोग है, ठीक है, आप इसे याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर जो कि थर्टी नाइन का रहा है कवक में घो शोषण की कौन सी विधि है, तो ऑप्शन ए में स्वशोषी, बी में जो कि मित्रजीवी, सी में समभोजी, डी में कोई नहीं। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा थर्टी नाइन का, थर्टी नाइन का जो मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा जो दोस्तों, जो कि एंजाइम जो है, सॉरी मित्रजीवी जो है ऑप्शन बी सही होगा। मित्रजीवी जेवी जो है कवक में पोषण की कौन सी विधि है, तो मित्रजीवी है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी करा ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन बसा है या एंजाइम है या हार्मोन है या कार्बोहाइड्रेट है। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी, फोर्टी का जो मेरा बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, हार्मोन जो है एक ऑक्सीजन होता है, ठीक है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, करा है कि फोर्टी वन में करा मानव नेत्र में डायलिस डायलिसिस थैली है, क्या है? नेफ्रॉन है या न्यू न्यूरॉन है या माइक्रोकार्निया है, डी में करा कोई नहीं। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी वन का, जो कि ऑप्शन ए नेफ्रॉन जो है मानव नेत्र में डायलिसिस थैली होता है, ऑप्शन ए यहाँ पर मेरा बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये सब समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन। तो आप जो कि ये वीडियो को शेयर और लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।